कभी ना करें ये गलतियाँ, नहीं तो माँ लक्ष्मी हो जाएगी नाराज। कड़वे शब्द। ऐसे लोग जो दूसरों से कड़वा बोलते हैं, वो माँ लक्ष्मी को कभी रास नहीं आते हैं। अपशब्द या कड़वा बोलने वाले लोगों पर धन की देवी माँ लक्ष्मी कभी कृपा नहीं करती हैं। इसलिए हमेशा विनम्र रहें और छोटे बड़े सभी लोगों से सम्मान से पेश आएं। गंदे कपड़े पहनने वाले लोग। जो लोग गंदे कपड़े पहनते हैं, गंदगी में रहते हैं, उनसे माँ लक्ष्मी हमेशा नाराज रहती है। ऐसे लोगों के जीवन में कभी बरकत नहीं आती है। वे कितनी भी कड़ी मेहनत क्यों ना करें, लेकिन जीवन में सुख समृद्धि नहीं रहती है। माँ लक्ष्मी इन लोगों पर कभी कृपा नहीं करती है। इसलिए हमें रोज नहाकर साफ कपड़े पहनने चाहिए। देर तक सोने वाले लोग। जो लोग सूरज निकलने के बाद भी सोते रहते हैं, वे जीवन में कभी सुख, सफलता, संपन्नता और अच्छी सेहत का आनंद नहीं ले पाते हैं। ऐसे लोग दुख और दरिद्रता में ही जीवन बिताते हैं। इसी तरह सूर्यास्त के समय सोने वाले लोगों से भी माँ लक्ष्मी नाराज रहती हैं। वे कभी भी ऐसे घरों में वास नहीं करती हैं जहां लोग शाम के समय सोते हैं, क्योंकि ये समय घर में माँ लक्ष्मी के आगमन का समय होता है। भूल कर भी ना रखें जूठे बर्तन। अक्सर लोग रात के समय जूठे बर्तनों को रख देते हैं और सुबह उनको धोते हैं, लेकिन ऐसा करना ठीक नहीं होता है। कभी भी घर में जूठे बर्तनों को नहीं रखना चाहिए, इससे माँ लक्ष्मी की कृपा बंद हो जाती है। रात में हमेशा ही रसोई को साफ करके ही सोना चाहिए। चूल्हे पर ना रखें बर्तन। रसोई घर में चूल्हे पर कभी भी खाली बर्तन को नहीं रखना चाहिए, ये अशुभ होता है। रसोई घर के चूल्हे को साफ सुथरा रखना चाहिए। पुराणों में बताया गया है कि चूल्हे पर खाली बर्तन रखकर छोड़ने से घर में दरिद्रता का वास होता है। अगर घर में खाली बर्तन चूल्हे पर रखते हैं तो इससे कभी बरकत नहीं होती है। समय से लगाएं झाड़ू। जहां तक हो आप सूर्य के पहले ही घर में झाड़ू पोछा कर लें। अगर बाद में घर में झाड़ू पोछा लगाते हैं तो यह दुर्भाग्य का सूचक माना जाता है। माँ लक्ष्मी प्रातः काल में घरों में आती हैं, वो साफ सफाई से खुश होकर वहां वास करती हैं। अगर बाद में किसी कारणवश झाड़ू लगानी पड़ जाए तो घर की गंदगी को घर में ही रखें, उसको सुबह साफ सफाई के साथ फेंक दें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।